यदि किसी की इंसानियत आजमानी है तो ये देखना जरूरी है कि उसका पशु पक्षियों के प्रति बर्ताव कैसा है। आजकल शहरों में पशु पक्षी आदि जैसे बिल्ली, तोते, गाय, बकरे, कुत्ते, कबूतर, खरगोश, बंदर, चिड़िया आदि को पालने का शौक चरम पर है। जानवरों से प्यार, दुलार तो है ही, मगर जो सबसे बड़ी बात, पालतू पशु पक्षी जो अपनापन देते हैं, वो शायद अपनों से भी नहीं मिल पाता। दूसरी बात, जानवर कभी किसी को न तो धोखा देते हैं और न ही दिल तोड़ते हैं। जानवर बेजबान होते हैं और अपनी विपता किसी को बता नहीं सकते और जो व्यक्ति इनकी विपता पहचान सेवा करते हैं, इसी को ईश्वरीय कार्य कहते हैं। तभी लगभग हर धर्म में कहा गया है, पशु पक्षी व पेड़ पौधों की सेवा ही उत्तम सेवा है। कहते हैं पेड़ पौधे, पक्षी, जीव जंतु व इंसानों की जिंदगी एक दूसरे की पूरक है। पर्यावरण के लिए इनमें संतुलन का होना अति आवश्यक है। भीड़भाड़ वाली शहरी जिंदगी में बेचारे पक्षियों की जान खतरे में है। कभी आपसी लड़ाई में तो कभी बिजली के करंट या चीनी पतंगी डोर के कारण घायल हो जाते हैं। एक महान जैन संत की इच्छा के अनुसार एक जैन बर्ड हॉस्पिटल उन्नीस सौ उनतीस में ऐतिहासिक लाल किले के सामने श्री दिगंबर जैन लाल मंदिर के पवित्र परिसर में खोला गया था। यहाँ अस्पताल तीन मंजिला इमारत में स्थित है, जिसका उद्घाटन 24 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को भारत के प्रथम गृह मंत्री माननीय स्वर्गीय श्री गोविंद बल्लभ पंत द्वारा किया गया था। ये संगठन लगभग 90 साल पहले जियो और जीने दो के सिद्धांत पर शुरू हुआ था, जो जैन धर्म आधारित है। आज तक निरंतर चल रहा है। अस्पताल में पक्षियों की देखभाल योग्य तकनीकी व्यक्तियों की एक टीम द्वारा की जाती है।
वे सभी प्रतिष्ठित डॉक्टरों के मूल्यवान दूरदर्शी मार्गदर्शन में कार्यरत है, अथक परिश्रम करते हैं, जो संपर्क करने पर सर्वथा उपलब्ध रहते हैं।
वर्तमान में लगभग 500 पक्षी विभिन्न प्रकार, उपचार और रिकवरी के विभिन्न चरणों में यहाँ मौजूद हैं। औसतन 50 से 60 पक्षी प्रतिदिन अस्पताल में भर्ती होते हैं और लगभग इतनी ही संख्या में पक्षियों का प्रतिदिन ओपीडी सेक्शन में इलाज किया जाता है। विभिन्न राज्यों, शहरों के पक्षी प्रेमियों को इंटरनेट, मेल और फोन के माध्यम से उपचार के बारे में मार्गदर्शन भी दिया जा रहा है। पक्षियों के ठीक होने और उड़ने के योग्य होने के बाद उन्हें उनके प्राकृतिक घर यानी आकाश में छोड़ दिया जाता है। ये दुनिया का एक अनोखा पक्षी अस्पताल है जहां घायल व बीमार पक्षियों का एकदम फ्री उपचार किया जाता है।